ये दिखिए कितने बढ़िया लग रहे है ये लड़ू और ये बुंदी के लड़ू बनाना एकदम आसान है ये बुंदी के लड़ू का आपको मैं यहाँ पर टेक्शर दिखाती हूँ आपने अगर परफेक्ट मेजर्मन यूज़ किया तो ये बुंदी के लड़ू बनाना आसान है, ये बुंदी के लड़ू का टेक्शर में आपको अंदर से दिखाती हूं, ये दिखी, ये लड़ू अंदर से ऐसे दिखता है, और ये बुंदी के लड़ू बाजाजे से नहीं, उससे भी एकदम बढ़िया बनते हैं, तो आप जरू ट्राय करके देखिए, नमस्का अगर आपने अश्वीनिस कीचन को अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया है, तो जरूर सब्सक्राइब किजिए, लाइक कीजिए, शेर कीजिए, और हाँ, बेल आइकन को प्रेस करना मद भूलिये, आप अश्वीनिस कीचन को फेसबूप, इंस्टाग्राम और ट्वीटर प यानि मस्क मिलन सीर्स यहां पे स्ताचयो Jason मैंने चोटे चोटे प इसमें कट करके लिया है यहां पे यह यलो फूर कलर यह बैसन जी क्या में बाड़ो ड़ो प्राई बैसन इसमें डाल देते हैं अब इसमें पानी डाल के लेंगे थोड़ा थोड़ा ही पाने हमें इसमें डाल के लेना है और इसकी consistency हमें ना जादा गाड़ी ना जादा पतली ऐसी चाहिए अब आप यहाँ पे देख सकते हैं यह देखिए एक जैसा गिरना चाहिए नीचे और इसमें हमें गुठलिया बिल्कुल नहीं चाहिए इसलिए हमें इसको एक 5 मिनिट अच्छे से हिलाते रहना है अब इसमें हम यह यलो फूड कलर डाल देते हैं अब इसको वापस मिक्स करके लेंगे इससे हमारी बुंदी अच्छे से पिले रंकी बन जाएगी अब यह फूड कलर इसमें अच्छे से मिक्स हो गया है यह बैटर की consistency आप य बुंदी के लड़ु के लिए चाशनी बना के लेते हैं ग्यास चालू कर देते हैं अब इसमें यह दो कप शुगर डाल देते हैं दो कप शुगर के लिए दो कप पानी हम डालेंगे ग्यास की फ्लेम मेडियम पे ही रखेंगे यह शुगर जो है पानी में मेल्ट होने लगी यह बुंदी के लड़ू के लिए हमें एक तार की चाशनी बनानी है यह आप यहाप देख सकते हैं यह शुगर पूरी तरह से यह पानी में मेल्ट हो गई है और यह शुगर सिरप को अच्छे से ओबा लाना चालू हो गया है यह देखिए हमारी चाशनी रेडी है यह बुंदी बनाना चालू कर देते हैं बुंदी बनाने के लिए हम यह जारय का इस्तिमाल करेंगे और जारय आपके पास अगर नहीं है तो यहापे यह मेरे पास छोटा टिपा है यह दिखिए यह ऐसे होल्स मेने बनाए है यह ऐसे ही होल्स आपको बना के लेने है और यह डि ग्यास हमने मेडियम फ्लेम पे रखा है, यह ओईल अच्छे से गरम हो गया है, हम पहले यह डिबबे का यूज करके बुंदी बना के लेंगे, यह हमने इसमें डाल दिया बैटर, यह देखिए कितनी बढ़िया बुंदी हमारी बन रही है, यह से टैप करेंगे, आपके पास अगर जार्या नहीं है, तो आप यह डिबबे में होल बना के बुंदी बना सकते हैं, और यह बुंदी को हमें जादा ब्राउन कलर पे प्राइ करके नहीं लेना है, यह बुंदी हमारी बन गई है, हम इसको निकाल देते हैं, यह देखिए, एकदम गोल गोल बुंदी रेड देते हैं, डिबबे का यूज करके बुंदी कैसे बनाना है, तो हमने देख लिया है, अब हम यह जार्या का यूज करके बुंदी बना के लेते हैं, यह बैटर इसमें डाल देते हैं, यह जार्या का यूज करके बुंदी डाल के लिए है, ग्यास हमने मेडियम फेंपी रख तो बुंदी एकदम परफेक्ट गोल गोला यसी बन जाती है, हमने जारे से बनाई हुई बुंदी है, और ये हमारी डिब्बे से बनाई हुई बुंदी है, ये देखी, दोनों भी कितनी बढ़िया लग रही है, अब ये बुंदी को हम इसमें निकाल देते हैं, तो अगर की बुंदी बना के लिए है, एक जैसे गोल गोल ऐसी बुंदी हमारी बन गई है, अब ये बुंदी को हम चाशनी में डाल के लेते हैं, ग्यास चालू कर देते हैं, ये चाशनी हमारी थंडी हो गई है, हम इसको गरम करके लेते हैं, ये चाशनी हमारी गरम हो गई है, ये इ तो मिल ऊपनतार्पर के ज़िए चाशनी में मिक्स बन करें लिए यह उपन लिए बीच आ इसमे लाइख. और थोड़ा लड़्ड को उपर से लगाने के लिए रख देंगे ये पिस्ताचियो वो भी थोड़ा सा इसमें डाल देते हैं और थोड़ा सा उपर लड़्ड को लगाने के लिए रख देते हैं इन सब चीजों को मिक्स करके लेते हैं ये सब चीजे अच्छे से मिक्स हो गई ये बुंदी अच्छे से सौफ्ट हो गई है, ये बुंदी ने चाशनी को पूरी तरह से सोक कर लिया है, अब हम इसके लड़ू बनाना चालू कर देते हैं, ये बुंदी को ऐसे हाथ में लेके लड़ू बनाना चालू कर देते हैं, आपको ये लड़ू छोटे बड़े, जिस लड़ु रेड़ी है, कितना बढ़िया लग रहा है लड़ु, लड़ु को हम नीचे प्लेट में रख देते हैं, यह दूसरा लड़ु अब हम बना के लेते हैं, अब इसी स्टाइल से हम यह पूरे बुन्दी के लड़ु बना के लेते हैं, यह किश्मिश भी यहां पे लग यह दिखिए कितने बढ़िया लग रहे है यह लड़ू, आपने अगर परफेक मेजर्मेंट यूज किया तो यह बुंदी के लड़ू बनाना एकदम आसान है, यह बुंदी के लड़ू का टेक्शर में आपको आंदर से दिखाती हूं, यह दिखिए और यह बुंदी के बाद आजे से नहीं, उससे भी एकदम बढ़िया बनते हैं, तो आप जरू ट्राइ करके देखिए,